तो आज हम बात करने वाले हैं about bidding strategy क्या होता है auction क्या होता है कैसे cost क्या प्लग क्यूज करते हैं कैसे तो अगर आपने हमाई पूरी सीरीज नहीं देखिए तो प्लीज जाके पूरी सीरीज देखिए क्योंकि यह सीरीज नहीं है यह चीज़े मैं paid courses में प्रोवाइट करता हूं जिसकी cost around 50,000 होती है जो कि मैं आपको फ्री में प्रोवाइट कर रहा हूं next 100 अपको प्रोवाइट क आपको यहां पर बीडिंग टाइप को देखने वाले ठीक है अब ही मैं इसको आक्षण पर है इसको मैं करता हूं रिजर्वेशन पर देखो जैसे रिजर्वेशन पर क्लिक किया मैं हमारा थिरिफ दो ऑप्शन खुल गया है इंगेजमेंट और यहां हमारा अवेशन देख समझ में आ रहा हूं रिजर्वेशन मतलब आपका एक पर्टिकुलर सेक्षन आप बुक कर रहे हो अपने लिए और यह है ऑक्षन का मतलब यह है ऑक्षन का अगर हिंदी मेनी बताओ तो होता है निला में ठीक है आप ऑक्षन पार्टिशिपेट करते हो इन दसेंस और भी ल सभी रखते है रिजर्वेशन आप बहुत- lett ही यह यँस करते है रिजर्वेशन में आपशली आप एडरं करते हो आपका वह पार्म stable होता है जिसमें किसी भी कॉमिजी पर नहीं लेते हो तेक है यहां यहाँ पे Auction पे रखने वाले हैं ठीक है यहाँ पर अगर मैं नीचे आऊं यहाँ पर मैं Advantage Campaign Budget पर यहाँ पर On पर क्लिक करूँ यहाँ आपको देखने करें Campaign Bid Strategy ठीक है यहे Bid Strategy और यह था Bidding Type ठीक है अब मैं बात करने वाला Bidding Strategy के बारे में इसमें क्या क्या option आपको देखना की मलता है, edit में click करता हूँ, highest volume जिसका नाम पहले lowest cost था, ठीक है, and यहाँ पर highest volume कर दिया गया है, उसको नाम change कर दिया गया है, यह cost per result, ठीक है, मतलब, आप particular, अगर आपको पाला चाल रहा है कि आपकी जो sale है वो 100 रुपीस में आ रही है, आपको काफी add run की, आपने समझ में आगे, 100 रुपीस में आ रही है, तब आपने क्या कि 100 रुपीस केप लगा दिया, अब देखो, यह जो दोनों चीज़े नहीं, आपको live दिखाने भी आ ला हूँ, जिसमें मुझे result मिल रहे है, ठीक है, और best result मिल रहे है, वो मैं आपको यूज़ करेंगे, आप देखें, बीडिंग और cost cap में जो difference होता है, बहुत माहिना सा difference है, अगर फाइजिंग की बात करने तो, ठीक है, यूज़ करते हैं, अब बीड केप कभ यूज़ करना है, बीड केप का जो pricing है, वो क्या चूज़ करना है, वो भी वही चूज़ करोगे, जो आप cost cap को, दोनों में बहुत माहिना सा difference होता है, कि आप उतने bidding कर रहे हो, ठीक है, थाउज़नों को दिखाने में उतनी रुपय, आप spend करना चाहिए, तो suppose आपका 100 रुपीस में cost कर, result मिल रहे है आपको 100 रुपीस में, तो bid भी आप क्या करोगे, 100 रुपीस के आसपर रखोगे, 110, 120 के आसपर रखोगे, उस स्यादा नहीं रखोगे, ठीक है, अगर आपने ये सोचा कि मैं 400 रुपर दे देता हूँ, मेरी ad सबसे top में निखाए है कि ऐसा नहीं होता है, तोकि ad आपकी बहुत चीज़ों पर depend करती, सिर्फ ये चीज़ों पर depend नहीं करती, ad के dependency होती, आपके ad relevant है कि नहीं है, आपका ad copy सही है कि नहीं है, targeting आपने सहीं किया है कि नहीं है, ठीक है, जो optimizer event है, वो सहीं चूज किया है क जैसा कि मैंने already काफी बारे में discuss कर रख है, कि अगर जो आप चूज करोगे, जो आपको result चाहिए, वही चूज करोगे, तभी आपको वैसा result मिलेगा, अगर आपने landing page view चूज किया है, तो आपको landing page ही मिलेंगे, sales नहीं मिलने वाले है, ठीक है, तो ये सारे सिज़ों पर depend क क्या है, वह मैं आपको उताता हूँ, यहाँ पर अभी awareness का मतलब क्या होता है, लोगों तब पहुंचाना, ठीक है, अभी मैं का sales क्योज करों, continue पर क्लिक कर लेता हूँ, उसको नीची आता हूँ, अब देखो, यहाँ पर मैं पास एक और option आगया, जो है ROAS goal, ठीक है, ROAS का full perform क्या होता है, return on ad spend, ठीक है, मतलब कितना रुपए का return चाहते हो अपने ad spend से, अब देखो, यह चीजे जो हम आपको बता रहा हूँ, यह मैं स्री बता नहीं रहा हूँ, करता भी हूँ, अभी दिखाता हूँ आपको, ताकि आपको सारा कुछ clear हो जाए, कि क्या study लगाता ठीक है, और आपको idea लग जाए, कैसे आपको result लाना, कैसे नहीं लाना, ठीक है, बहुत best studies बताता हूँ आपको, ठीक है, so यहाँ पर देखो cost per result है, ROS है, मतलब कितना रुपए का return चाहिए, अगर आप 100 पर लगा रहे हो, तो कितना return चाहिए, उसको आपको चूज कर सकते हो 4S का return चाहिए, 5S, यह mainly X पर काम करता है, ठीक है, ROS वैसे ही काम करता है, कि अगर 100 पर लगा है, आपको 400 का product sell हुआ, मतलब आपका ROS 4 का ROS है, है न, so इसको use कैसे करना है, strategy क्या है, वह मैं आपको अभी share करता हूँ, अब देखो, यह जैसे कि हम cost per result चूज करें, तो यहाँ प अगर नहीं होगी, show होना, show नहीं होगी, ठीक है, और अगर आपने सहीर price दिया है, जिसमें result दे सकता है, वो तो लोगों को show कराएगा, अगर मैं यहाँ पर ROS चूज करूँज करूँगा, continue पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर इसमें चले आता हूँ, अब यहाँ पर मैं पस ROS का option आ रहा है, ठीक है, तो ROS मुझे कितना चाहिए, कितना ROS मुझे result चाहिए, तो वो मैं ROS रख सकता हूँ, 2 का चाहिए, 2.5 का चाहिए, 3 का चाहिए, वो यहाँ पर choose कर सकता हूँ, ठीक है, सेम वही चीज मुझे यहाँ पर भी देखने का मिलेगा, अगर मैं bid cap लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, strategy बिच क्लिक करके, यह मैं bid cap चूज कर लेता हूँ, then यहाँ पर continue, then यहाँ पर मैरे पस bid cap control का option आ रहा है कि इतना रुपा आप बीडिंग में maximum दे सकते हो, ठीक है, और बीडिंग कैप आपको उतना ही रखना है, इतना cost पर result होता है, चलो यहाँ आपक आपको एक idea लग जाए, कि हाँ वाई, सच में हम काम करते हैं, ठीक है, सरीफ बताना हमारा काम नहीं है, हम जो 100 के series लेके आ रहे है, वो छोटी मोटी series नहीं है, यह actual में जो work किया गया है, जो result लाया गया है, वो series है, ठीक है, so यहाँ पर, अगर मैं अपने add account में चले जात purchase पर हमने लगाया हुआ है, ठीक है, यह देखो, 11 result, अब इसको मैं maximize कर लेता हूँ, है न, maximize कर लिया, और यह देखो, इसके result, यह तो अला campaign हमारा, बट इसके result देख सकते हैं, इसके result देख सकते हैं, और हमारा daily का हमने 70,000 का लगाया हुआ है, 70,000, वलनाएक 20,000, तो यह मे 270 का, 280 का, है न, यहाँ पर आप देखोगे, कि मुझे जो result मिल रहे हैं, वो mainly मिल रहे है, 270 से, तो यह जो मेरा है, perfect है, मेरे result देने के लिए, और यह देखो, 270 मुझे result दे भी रहा है, ठीक है, और 280 में यह भी result दे रहा है, यह भी result दे रहा है, इसकी वर स्थो यह सी costing जाद नहीं सकता हूँ, है न, तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, मैं आपको पूरा explain कर बताता हूँ, यहाँ पर मेरा, एक मैंने add बनाया हुआ है, जिसको मैंने CBO में रखा हुआ है, CBO का बैजने costing रखा हुआ है, 1,20,000, and यहाँ पर मैंने इस particular CBO में रखे, इसको CBO में रखे, बन भी कर सकता हूँ, बट रिजल्ट मुझे दे रहा है, अब यहाँ पर देखो, 169 रिजल्ट लिए है मैंने, और 266 रूपिस में, और यह चालू करके मैंने सिर्फ छोड़ दिया, अब मैं चालू कब किया था, वह भी दिखाया था हूँ, 1st of May, 20th of April को start किया था, अभी आज का जो डेट है, वह 28th of May है, ठीक है, मतलब एक मैने हो चुके हैं इसको, और यह हमारी रिजल्ट एड दे रहा है, ठीक है, और यह तो हो गया हमारा एक, यह हमारा second है, इसको मैं दिखायता हूँ, यह दखो, 290 भी किया हूँ है मैंने, ठीक है, और 290 में मुझे रिजल चैप कर रही बनाया हुए, ठीक है, यहाँ पर मैं रॉस में चल ले आता हूँ, यह देखो, 2.3 का रॉस यहाँ पर मैंने रखा हुआ है, और मुझे कौन सा रिजल्ट दे रहा है, इस नाम पर मैं जाई है, मैंने चीज़ नहीं किया हूँ है, यह मुझे रिजल्ट दे रह तो मतलब मुझे वो धाइस वरवाय में रिजल्ट दे रहा है अगर मैं उसको कर दूँ फाइफ हंडड़ डिवाइड़ वाइड़ थी कार रोएज तो मतलब मुझे वन से शिक्स में रिजल्ट चाहिए ठीक है लेकिन मेरा जो प्रोड़क्ट है वो है प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट चाहिए ठीक हं लेकिन अभी मुझे रिजल्ट कितने में दे रहे हैं तो कोई बात ने यहां पर से अचाहिब ने हुए है बट हुए मैं प्रोफिटेबल हूं हुए इस प्रोडिवलं चीज में तो मैं चाहिए कर रहा हूं और मैंने इस तरह से इसको भी च सब्सक्राइब कर दो क्योंकि एक सब्सक्राइब करने से ही मुझे मोटिवेशन मिलेगा ठीक है हां लो पसंद कर रहे हैं और अब हम वीडियो बने और वीडियो बने और वीडियो बने और इस सब्सक्राइब करते हैं सो मिलते हैं नेक्स वीडियो पर थैंक यू